हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे imliekhattimithichutney, जिसके लिए मैंने हाफ़ कप imlie लिया है और उसको मैंने गर्म पानी में आधा घंटे तक भिगो के रख दिया था। और आप देख सकते हैं कि ये किस तरह फूल गई है imlie। अब हम चलेंगे इसको पकाने की तरफ। अब हमने क्या किया है, एक पैन में जो है सारी imlie जो है वह हमने निकाल दी है। और आप चाहो तो थोड़ा सा पानी भी डाल सकते हो इसमें, पर मेरे imlie में जो है काफ़ी पानी था पहले से ही, तो मैंने इसमें पानी नहीं डाला है। हिलाते हुए हम इसको पकाएंगे। तकरीबन पाँच से सात मिनट लगते हैं। जब इसमें उबाल आ जाए तो फ्लेम जो है लो पे रख के ही हमें इसको पकाना है। तकरीबन पाँच से सात मिनट लगते हैं इसको उबलने के लिए। ये आप देख सकते हो कि हमारी imlie जो है वो पकते हुए इसको दो से तीन मिनट हो गए हैं और ये अच्छी खासी थिक हो गई है, देख सकते हो आप। अब हम हिलाते हुए इसको पकाएंगे। हमें इसका थिक कंसिस्टेंसी चाहिए। जब ये अच्छी तरीके से गाढ़ी हो जाए तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। तो एक लिड की मदद से ढक कर रख देंगे। और आप देख सकते हो कि imlie हमारी किस तरीके से थिक कंसिस्टेंसी में आ गई है और काफ़ी फूल भी गई है ये। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हम इसे एक मिक्सी जार में निकालेंगे। सारी imlie हम मिक्सी जार हम मिक्सी जार में निकाल देंगे और थोड़ा-थोड़ा करके हम इसे ग्राइंड करेंगे। और ये आप ये देख सकते हो कि हमारा imlie का पल्प जो है वो रेडी है। अब हम एक स्टेनर की मदद से आ, सारा पल्प जो है एक स्टेनर में डालेंगे, जिसकी वजह से जो एक्स्ट्रा रेशे होते हैं इसमें वो अलग हो जाएंगे और एक सॉफ्ट पेस्ट imlie का हमें मिलेगा। कंटिन्यूसली हिलाते हुए हम इसे सारा पेस्ट और जो अलग कर देंगे। कंटिन्यूसली इसको हिलाना है। और अगर आपको लगे तो आप मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी मिलाकर इसमें डाल सकते हो।
ये आप देख सकते हो कि किस तरह हमारा पल्प अलग हो रहा है और जो रेशा रेशा है, जो हमें नहीं चाहिए बिल्कुल भी। इसको प्रेस करते हुए हमने सारा पल्प निकाल लेना है। ये आप देख सकते हो, ये इस तरह का रेशा हमें बिल्कुल भी नहीं चाहिए, तो हम इसको अलग कर देंगे। ये देख सकते हो आप, ये हमारा imlie का पेस्ट, imlie का सारा पल्प जो है वो निकल गया है। अब इसको चटनी बनाने के लिए हमने सबसे पहले डाला है वन टेबलस्पून ऑयल और जिसमें हमने हाफ़ टी स्पून ज़ीरा डाला है। ज़ीरा क्रैकल होने के बाद हमने इसमें वन पिंच हींग डाला है और imlie का पल्प डाल देंगे उसमें। और बीच बीच में हमें इसे कंटिन्यूसली चलाते रहना है जब तक इसकी एक थिक कंसिस्टेंसी एक नहीं मिल जाए हमें, तब तक हमें इसे पकाना है। मीडियम टू हाई फ्लेम पे हमें इसे पकाना है अब, और इसको हिलाते भी रहना है बीच बीच में। जब इसमें अच्छा सा उबाल आ जाए तो हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। और आप देख सकते हो कि पकते हुए तकरीबन तीन से चार मिनट हो गए हैं imlie को। ये थिक कंसिस्टेंसी में आ गई है अभी। अब हम इसमें डालेंगे गुड़। गुड़ को मैंने इस तरीके से छोटा-छोटा बारीक लिया था। जितना हमने imlie लिया है हाफ़ कप, उतनी ही हाफ़ कप हम इसमें गुड़ डालेंगे और गुड़ को डिज़ोल्व होने तक हम इसको पकाएंगे। क्योंकि हमने गुड़ के छोटे-छोटे पीसेस किए हैं तो उसकी वजह से हमारा गुड़ बहुत जल्दी डिज़ोल्व हो जाएगा। ये आप देख सकते हो हमारा गुड़ जो है वो पिघल रहा है। इसको हिलाते रहना है हमें। मीडियम टू हाई फ्लेम पर हमें इसे पकाना है। और जब इसका उबाल आ जाए हमें फ्लेम लो करना है।
ये आप देखिए कि हमारा जो imlie का पल्प है, अब इसमें जाएगा हाफ टेबल स्पून नमक, हाफ़ टेबल स्पून काला नमक, हाफ़ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्ची, जिससे हमारा कलर अच्छा आएगा, half tablespoon ginger powder, half tablespoon ज़ीरा पाउडर। अब इन सारों मसालों को हमने अच्छे से स्टर करके मिक्स करना है। ये आप देख सकते हो कि कितना प्यारा कलर आया है, जैसे Market में जो चटनी मिलती है, पैकेट्स में जो चटनी मिलती है, Market जैसा कलर आया है इसमें। अब हमें इसको और दो से तीन minute medium to high flame पर पकने देना है। ये आप देख सकते हो कि सेम टू सेम चटनी का कलर जो है वो Market जैसा आया है। अब जो है जितना हमने गुड़ डाला था उसका हाफ़ क्वांटिटी में तकरीबन टू से थ्री टेबलस्पून जो है इसमें शक्कर जाएगी, क्योंकि गुड़ और imlie के टेस्ट को बैलेंस करने के लिए शक्कर डालते हैं, क्योंकि imlie में तो खटास होती ही है, imlie खट्टी होती है और गुड़ में भी थोड़ा सा खटास होती है, जिसके लिए उसे बैलेंस करने के लिए हम उसमें शक्कर डालेंगे। अगर आपको और ज़्यादा मीठी चाहिए तो आप थोड़ा सा क्वांटिटी और बढ़ा सकते हो। फोर टेबलस्पून की जगह आप उसमें फाइव टू सिक्स टेबलस्पून भी डाल सकते हो शक्कर, जिससे क्या होगा आपकी जो imlie की खट चटनी है वो और मीठी हो जाएगी। अब देख सकते हो कि कंटिन्यूसली हमने इसे हिलाया है और ये काफ़ी थिक कंसिस्टेंसी में आ गई है। अब लो फ्लेम पे जो है हम इसको छोड़ देंगे। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे, इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे हाफ एन आवर। अब एक सर्विंग बाउल में हम इसे सर्व करेंगे। चटपटी खट्टी मीठी imlie की चटनी रेडी है। आप इसको dahi wade के साथ, किसी भी चाट के साथ या Pani Puri के साथ भी एंजॉय कर सकते हो। और आप इसको दो से तीन हफ्तों के लिए फ्रीज़ भी कर सकते हो। एक एयर टाइट कंटेनर में आप इसको फ्रीज़ कर सकते हो और दो से तीन हफ्तों के लिए आप इसे यूज़ कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि मेरी आने वाली नई रेसिपीज़ आपको सबसे पहले मिल सके। Thanks for watching.